हेलो दोस्तों, you back to my channel. हमारे चैनल पे आप लोगों की स्वागत है। हम एक नए नुस्खे के साथ आया हूँ आपकी मोटापा के बारे में बताने के लिए। आप बहुत वज़न बढ़ गए हैं, आपका वज़न कम करने के लिए, आपका मोटापा कम करने के लिए, क्योंकि आपको बहुत से दिक्कत होते हैं चलने फिरने, कहीं आने जाने से बहुत परेशान हैं आप। तो हम एक नुस्खा बताएंगे, आप उनका इस्तेमाल करके देखिए दोस्तों, हंड्रेड परसेंट काम आएंगे। तो चलिए दोस्तों, हम आगे बताते हैं। ये जो बेर के पेड़ है, ये बेर के पेड़ एक हरी भरी ठल्ली को तोड़ लेना है। आप लोग तो जानते होंगे बेर के पेड़ किस तरीके से होते हैं, किस प्रकार से होते हैं। देख लीजिए दोस्तों, बेर की पेड़ ले लेना है, हल्का एक ठल्ली लेके आ जाना है दोस्तों। ठल्ली लाने के बाद दोस्तों क्या करना है आपको, इन पत्तियों को दस पंद्रह पत्तियों को आपको तोड़ लेना है। जैसे इस तरीके से दस पत्ते पत्तियों को तोड़ने के बाद एक आपको गिलास ले लेना है। गिलास लेने के बाद इसको अच्छी तरीके से धो लेना है। इसको क्या करना है, धो लेना है। धोने के बाद दोस्तों दूसरी गिलास में आपको पानी में भिगो के रख देना है। इस तरीके से भिगो के रख देना है। इसको भिगो के रख देना है दोस्तों, यानी कि शाम को टाइम में रखना है और सुबह, यानी कि पूरे रात इसको डुबो के रखना है और सुबह इसको ब्रश करने के बाद दोस्तों इस पत्तियों को छान के फेंक देना है। इन पानी जो है, इन पानी को आपको सेवन करना पड़ेगा, इसको पी जाना है। इसको लगातार आप दस से पंद्रह दिन तक कीजिए। आपका कमर में चर्बी हो, पेट में चर्बी हो, ये हंड्रेड प्रतिशत आपका मोम की तरह पिघल देगा। तो दोस्तों हम दूसरे बीमारियों के बारे में बता रहे हैं। हमारे जो दांत होते हैं उनमें कीड़े लग जाते हैं, तो उस कीड़े से छुटकारा मिलने के लिए एक दूसरा नुस्खा बताते हैं, क्योंकि ये पत्तियाँ उन कीड़ों के लिए जहर होते हैं। तो दोस्तों हम लोग इस्तेमाल करने के लिए नहीं जानते हैं, इसीलिए हम लोग अंग्रेज़ी दवाई को खाना पड़ता है। अंग्रेज़ी दवाई मतलब खाने के बाद एक से दो घंटा या तीन घंटा तक तो काम करता है, उसके बाद जितना का उतना ही हो जाता है। तो दोस्तों ये हंड्रेड प्रतिशत बताएंगे ये आयुर्वेदिक तरफ से, क्योंकि ये आयुर्वेदिक जड़ी बूटी खास करके बहुत पावरफुल होते हैं और जहरीले होते हैं, क्योंकि इसका सेवन करने से हंड्रेड प्रतिशत आपका काम बनता है। तो दोस्तों इन पत्तियों को इन पत्तियों को आपको ले लेना है, बेर के पत्तियों को ले लेना है। लेने के बाद इसको किसी पत्थर से आपको चटकाना है। चटकाने के बाद इसका रस निकालना है। रस निकालने के बाद जितना रस होगा एक गिलास में आप रस को ले लें। लेने के बाद गिलास के रस लेने के बाद आपको क्या करना है दोस्तों, जो आप इस पत्थर को पत्थर से चटका के आप जो इस पत्तियों का जो रस निकाले हैं, इस रस को क्या करना है, एक चम्मच, छोटी सी चम्मच के एक चम्मच नमक ले लेना है दोस्तों। इसको अच्छी तरीके से मिक्स कर लेना है। मिक्स करने के बाद एक गिलास हो गया। मिक्स करने के बाद आपको सुबह कम से कम दस मरतबा कुल्ला करना होगा। कुल्ला करने के बाद आप इसको लगातार कम से कम पाँच से सात दिन तक कीजिए। आपका कीड़ा हो या पैरिया हो, आप उसे छुटकारा मिल जाएगा दोस्तों। तो हम दूसरा बता रहे हैं दोस्तों, जैसे आपके बाल झड़ जाते हैं, किसी मतलब बहुत सारे तेल का इस्तेमाल किए तो बाल का झरना स्टार्ट हो गया। तो दोस्तों आपको क्या करना है, बाल का झरने से या टूटने से आपको रोकने के लिए हम एक नुस्खा बता रहे हैं दोस्तों। यही बेर के पत्तियों से, इन बेर के पत्तियों ले लेना है। लेने के बाद आपको क्या करना है, उखली से इसको बना लेना है। इसको इसको पीस लेना है पत्तियों को। पीसने के बाद ये जो पत्ती हैं दोस्तों, इसको अच्छे तरीके से तोड़ लेना है। तोड़ने के बाद इस पत्तियों को पीस लेना है। थोड़ी सी इनका जितना रस हो, मतलब इतना रस होना चाहिए, आधा गिलास रस होना चाहिए, यानी कि सर पे लगाने के बराबर इसको रस को निकालना है। निकालने के बाद इसको रस निकालने के बाद आपको क्या करना है, रात में जब आप सो सोने के वक्त है, यानी कि नौ दस बजे जब भी आप सोते हैं, सोने के वक्त इस रस को आपको निचोड़ने के बाद आपको सोने के टाइम में सर पे लगा लेना है, यानी कि सोने के टाइम पे ही लगाना ताकि वो काम आए। आप सोने के टाइम इस रस को लगा लीजिएगा। सुबह उठ के आप स्नान कर लीजिए, नहा लीजिए। उसके बाद आप यानी कि इसके इस्तेमाल कम से कम दस दिन तक, पंद्रह दिन तक कीजिए दोस्तों। हंड्रेड प्रतिशत बता रहे हैं कि आपका बाल झरना टूटना बंद हो जाएगा। ये गारंटी के साथ ये आयुर्वेदिक नुस्खा हम बताएं आपको। हम जितना बात बताएं आपको सिर्फ जानकारी आपको होना चाहिए कि हम किस तरीके से बताएं दोस्तों। अगर हमारे चैनल पे आप नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दे ताकि हमारे नए वीडियो आप तक पहुंचते रहें। जय हिंद दोस्तों, फिर अगले वीडियो में हम मिलेंगे।